हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे Column Based Questions और ये लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस हैं और इस तरह के क्वेश्चंस सभी बैंकिंग एग्जाम्स में इस समय पूछे जा रहे हैं। तो इस वीडियो क्लास में मैंने IBPS Clerk PT के कुछ रियल क्वेश्चंस लिए हैं और ये पेपर हुआ था 15/12/2018 को, तो काफ़ी रिसेंट ये क्वेश्चंस हैं और ये क्लरिकल एग्जाम के क्वेश्चंस हैं, तो आपको एक आइडिया हो सकता है कि किस तरीके के क्वेश्चंस क्लरिकल एग्जाम में आपसे पूछे जा सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इन क्वेश्चंस को। देखिए ये क्वेश्चंस हैं, आ, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस, हालांकि ये क्लरिकल एग्जाम के क्वेश्चंस हैं, लेकिन बैंक po एग्जाम में भी इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। लेकिन उसमें जो लेवल होगा क्वेश्चंस का वो थोड़ा सा हाई होगा। उसमें जैसे यहाँ पर ये सेंटेंसेस दिए हैं, ये दो या तीन लाइंस के होंगे, ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होंगे, लेकिन इस तरह के क्वेश्चंस बैंक po एग्जाम्स में भी पूछे जा सकते हैं। तो ये Column Based Question है और इस तरह के क्वेश्चंस में आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर आप एक टेबल देख सकते हैं और इसमें कॉलम वन और कॉलम टू, ये दो कॉलम हैं और यहाँ पर तीन सेंटेंसेस लिखे हैं और यहाँ पर तीन सेंटेंसेस लिखे हैं और इन सेंटेंसेस को मिक्स एंड मैच आपको करना है और मिक्स एंड मैच करके जो करेक्ट कॉम्बिनेशन आपका बन रहा है उसके अकॉर्डिंग फिर आपका आंसर बनेगा। अब जो कॉम्बिनेशन आपका बनेगा वो ग्रामेटिकली भी करेक्ट होना चाहिए और उसका कॉन्टेक्स्ट भी सही होना चाहिए। ठीक है, ये दोनों ही चीज़ें आपको देखनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मैंने अभी आपको बताया है वो यहाँ पर डायरेक्शन में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ए, बी और सी, ठीक है, ये तीन सेंटेंसेस दिए दिए हुए हैं या सेंटेंस या फ्रेजेस बोल सकते हैं आप, और यहाँ दिए गए हैं डी, ई और एफ। तो इनको मिक्स एंड मैच करना है आपको। ठीक है, अब यहां से पढ़ते हैं there is emerging international recognition. देखिए इसका क्या मतलब है कि इमर्जिंग मतलब उभरती हुई, इंटरनेशनल रिकग्निशन, एक, एक पहचान इस चीज की बन रही है, इस बात की एक पहचान बन रही है। अब किस बात की एक पहचान बन रही है, यानी इस सेंटेंस के आगे आप नाउन इक्विवेलेंट कुछ भी रख सकते हैं, क्योंकि जब हम किसी पॉइंट की बात करते हैं, किसी एक्शन की बात करते हैं, तो उसको हम नाउन से इंडिकेट करते हैं। तो इसके आगे कुछ भी जो सेंटेंस आप बोलना है वो नाउन क्लॉज के फॉर्म में आप बोल सकते हैं। There is emerging international recognition, ठीक है, इंटरनेशनल रिकग्निशन एक बन रही है, एक इमर्जिंग इंटरनेशनल रिकग्निशन बन रही है, किस चीज़ की बन रही है, अब इसको आपको जोड़ना पड़ेगा। तो एंड है यहाँ पर, यहाँ से ये जुड़ेगा नहीं, यहाँ से जुड़ेगा नहीं, यहाँ से जुड़ सकता है। क्यों जुड़ सकता है? क्योंकि यहाँ से दैट से हमने ये शुरू किया है, यानी ये that clause है। अब देखिए यदि इन सेंटेंसेस को आप जोड़ें तो क्या बन जाएगा ये, there is emerging international recognition that women's participation is key to effective climate action. की आ, इस बात का एक इंटरनेशनल रिकग्निशन बन रही है कि विमेन का जो पार्टिसिपेशन है वो की है इफेक्टिव क्लाइमेट एक्शन में। तो ये दोनों सेंटेंस जो हैं यानी ए और एफ, ये ग्रामेटिकली भी सही है जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर, यहाँ पर आपका नाउन क्लॉज जुड़ सकता है, नाउन कुछ भी, नाउन इक्विवेलेंट कुछ भी जुड़ सकता है, और नाउन इक्विवेलेंट इसमें दिया है, तो ये ग्रामेटिकली भी सही है और इसका कॉन्टेक्स्ट भी सही निकल रहा है। मतलब ये बात फैक्ट भी है कि महिलाओं का योगदान हर चीज़ में बढ़ रहा है, ठीक है, तो उस हिसाब से इसका कॉन्टेक्स्ट भी सही है और ग्रामेटिकली भी ये सही है। तो ए और एफ यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन बन रहा है, और ए ऑफ ए और एफ यहाँ पर दिया भी है, लेकिन दूसरे कॉम्बिनेशंस हमें देखना होंगे। It can serve as the driving force to restore hope. अब देखिए यहाँ पर it can serve as the driving force, ये चीज एक ड्राइविंग फोर्स की तरह काम कर सकती है, किस लिए? टू रिस्टोर होप, जिससे उम्मीद वापस आए, एंड क्रिएट सोसाइटीज। देखिए रिस्टोर होप एक अलग चीज है, क्रिएट सोसाइटीज एक अलग चीज है, तो इसका कॉन्टेक्स्ट नहीं बन रहा है। हालांकि ये सेंटेंस यहाँ पर जुड़ सकता है, लेकिन बी और डी का कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है। बी और डी का ऑप्शन भी नीचे नहीं दिया गया है, ठीक है। इसको हम पढ़ते हैं, the earnest determination distilled in these words is the spirit we all need. अब the earnest determination distilled in these word, मतलब इन शब्दों के अंदर जो डिटर्मिनेशन है, जो दृढ़ निश्चय है, the earnest determination distilled in these words is the spirit we all need, we all need to, इसके, इसके आगे एक टू फ्रेज जुड़ना चाहिए, लेकिन टू फ्रेज यहां पर नहीं है। अब देखिए ये मैं कैसे बता पा रहा हूं कि इसके आगे ये चीज जुड़नी चाहिए। इसके आगे जैसे मैंने बताया कि यहां पर एक टू फ्रेज जुड़ सकता है, यहां पर मैंने बताया कि नाउन इक्विवेलेंट कुछ भी आ सकता है। ये सारी चीजें आती हैं रेगुलर रीडिंग से। यदि आप रेगुलर रीडिंग करते हैं तो इस तरह के क्वेश्चंस को बहुत आसानी से आप करेक्टली कर सकते हैं, क्योंकि उसमें क्या है कि आप में, आप में एक सेंस क्रिएट हो जाता है कि किस वर्ड के साथ लॉजिकली कौन सा वर्ड आना चाहिए। तो यहां पर ए और एफ, ए और एफ का एक लॉजिकल कॉम्बिनेशन बन रहा है, बाकी सेंटेंसेस का लॉजिकल कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है। तो यहां पर आपका आंसर होगा थर्ड, जिसमें ए और एफ दिया है, ठीक है। इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है। अब हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। Over time there are changes, मतलब, uh, during, during some time there are changes that take place. कुछ चेंजेस की हम बात कर रहे हैं कि कुछ चेंजेस होते हैं, कुछ बदलाव आते हैं। दैट टेक प्लेस मतलब जो होते हैं, कहां पर होते हैं। अब that take place, that take place मतलब जो होते हैं, लेकिन कहां पर होते हैं। तो इसके आगे आप एक प्लेस का नाम दे सकते हैं, मतलब लॉजिकली इसके आगे एक प्लेस का नाम दे सकते हैं कि वो कहां पर होते हैं। Over time there are changes that take place, but take place where, ठीक है, वो होते तो हैं लेकिन कहां पर होते हैं। तो इसका लॉजिकल, अ, इक्वल, इसका लॉजिकल कॉम्बिनेशन यहां पर बन सकता है। Take place where, take place in the composition. देखिए यहां पर क्लियरली दिया गया है, take place in the composition of species that constitute an ecological community. मतलब स्पीसीज के अंदर, स्पीसीज का जो कॉम्बिनेशन होता है उसमें कुछ ओवर टाइम कुछ चेंजेज होते हैं। ये डार्विन की थ्योरी आपने पढ़ी होगी बायोलॉजी में, उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन है।
और इन स्पीसीज से मिलकर बनता है इकोलॉजिकल कम्युनिटी। तो ये दोनों सेंटेंसेस लॉजिकली भी कनेक्टेड हैं और कंटेक्स्ट भी इनका सही बन रहा है, क्योंकि इसमें हम इकोलॉजिकल कम्युनिटी की बात कर रहे हैं और उसके इकोलॉजिकल कम्युनिटी के अंदर जो स्पीसीज होती हैं उनका कंपोजिशन किस तरीके से चेंज होता है उसकी हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इसका कॉम्बिनेशन बन रहा है। Now let us see the second question. In the case of primary succession where the house, नहीं इससे नहीं बन रहा। In other cases a pre existing group of species is replaced by a new group of species. ये, ये बात सही है कि pre existing group of species जो है वो दूसरे ग्रुप ऑफ स्पीसीज से रिप्लेस हो जाती है। In other cases a pre existing group of species is replaced by a new group of species. इसके बाद अगर इसको जोड़ते हैं तो where they house an array of species, इस सेंटेंस को इस सेंटेंस से लॉजिकली आप नहीं जोड़ सकते क्योंकि ये दे जो आ रहा है इस दे को आप स्पीसीज के लिए यूज कर रहे हैं जो कि गलत है। स्पीसीज के लिए हम दे का यूज कैसे कर सकते हैं? वेयर दे हाउस, हाउस का मतलब रखना, where they house an array of species, जहां पर वो स्पीसीज को रखते हैं, नहीं, इनका लॉजिकल ऑर्डर नहीं बन रहा है, ठीक है। और सेकंड का भी इससे, इससे नहीं बन रहा है। In the case of primary succession that ecological community move from possessing very little species diversity, नहीं, इसका भी नहीं बन रहा। इसमें भी आपका आंसर थर्ड ही होगा, ए और एफ, ठीक है। Over time there are changes that that take place, take place मतलब कहां पर, in the composition of species that constitute an ecological community. A और एफ इसमें आपका सही आंसर है, बाकी उनका कॉम्बिनेशन नहीं बन रहा है। अब हम देखते हैं question number third, the increase in MSP for rabi crops comes. अब देखिए the increase in MSP, MSP क्या होता है? मिनिमम सेलिंग प्राइस। ये क्रॉप्स में होती हैं, यदि आपने एग्रीकल्चर पढ़ा हो तो वहां पर रबी क्रॉप्स और सभी तरह की क्रॉप्स होती हैं, ठीक है। रबी क्रॉप्स इनका गवर्नमेंट जो है वो एक एमएसपी डिसाइड करती है, मिनिमम सेलिंग प्राइस, ठीक है, जो किसानों को मिलता है। तो द इंक्रीज मतलब उसमें जो बढ़त है, the increase in MSP for rabi crops comes. अब यहां पर लिखा है कि जो इंक्रीज आया है, जो बढ़त सरकार ने की है एमएसपी में रबी क्रॉप्स के लिए, कम्स। अब कम्स के आगे आप टाइम से रिलेटेड कोई फ्रेज आप लगा सकते हैं, कम्स व्हेन, ठीक है। अब टाइम से रिलेटेड जो फ्रेज है वो इसमें दिया है, just ahead of the RBI monetary policy announcement. अब देखिए इसमें हम मिनिमम सेलिंग प्राइस की बात कर रहे हैं और इसमें हम मॉनिटरी पॉलिसी की बात कर रहे हैं, तो ये दोनों चीज़ें कनेक्टेड हैं क्योंकि आरबीआई जब अपनी मॉनिटरी पॉलिसी निकालता है तो इसमें वो सारी चीज़ों को डिसाइड करता है कि किस क्रॉप का एमएसपी क्या होगा। तो इसका कॉन्टेक्स्ट भी है और इसका, इसका लॉजिक भी है।
यदि इन दोनों सेंटेंसेस को आप जोड़ें तो ये सेंटेंस हो जाएगा the increase in MSP for rabi crops comes just ahead of the, ahead मतलब पहले, आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी के अनाउंसमेंट से पहले आया है। क्या आया है कि एमएसपी में, एमएसपी की जो प्राइस है उसमें बढ़त की जाएगी। ये सेंटेंस सही है, ए और ई इसमें सही है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं there are notified crops, the government said नहीं बनेगा, ऑफ ई भी नहीं बनेगा इससे। इसको देखते हैं, for big companies there are instances of, instances मतलब होता है उदाहरण, इस चीज के एग्जाम्पल्स। बिग कंपनीज के लिए इन, इन चीजों के इंस्टेंसेस भी हैं, इन चीजों के एग्जाम्पल्स भी हैं, लेकिन इंस्टेंसेस ऑफ व्हाट, इंस्टेंसेस के साथ हम लगाते हैं ऑफ, और ऑफ यहां पर लगा हुआ है। There are instances of even the infrastructure getting damaged, मतलब बड़ी कंपनियों के साथ इस तरह के एग्जाम्पल्स रहते हैं कि उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डैमेज हो जाता है। Even the infrastructure getting damaged, getting damaged क्या है? ये पैसिव वॉइस है और ये एक्चुअली पार्टिसिपल है जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर नामक नाउन की यहाँ पर इसको ये मॉडिफाइड कर रहा है, लेकिन ये पैसिव वॉइस में है, ये पैसिव वॉइस पार्टिसिपल इसको आप मान सकते हैं। ठीक है, तो ये सेंटेंस स्ट्रक्चर सही है यहाँ पर। तो डी ई एफ यानी इसमें आपका एक तो ये बनेगा ए ई, ठीक है, और एक बनेगा आपका ये C F. For big companies there are instances of even the infrastructure getting damage, D E F. तो एक तो बन रहा है आपका सी एफ और एक बन रहा है ए ई, ए ई, हाँ। तो इसमें आपका आंसर होगा फोर्थ, ये इसमें आपका आंसर होगा सही। ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, researchers are only beginning to understand the power. Power के बाद हम ऑफ लगाते हैं, द पावर ऑफ व्हाट, तो ऑफ तो इसमें है नहीं, तो ये तो यहाँ से नहीं बन रहा है। इसको देखते हैं, as our understanding grows we will have the potential. Potential के बाद हम टू लगा देते हैं, तो टू ये यहाँ पर इसका कॉम्बिनेशन बन रहा है। एज आर अंडरस्टैंडिंग ग्रोज, जैसे जैसे हमारी समझ बढ़ती जाएगी, we will have the potential, हमारे पास शक्ति होगी किस चीज की, to edit out genes that cause fatal disease. उन जीन्स को हटाने की शक्ति हमारे पास होगी जिसकी वजह से घातक बीमारियां हमें होती हैं, जैसे कैंसर, टीबी और बड़ी-बड़ी बीमारियां, ट्यूमर्स। ठीक है, तो यहां से इसका ये दोनों सेंटेंस सही हैं, लॉजिकली कनेक्टेड भी हैं और उनका कॉन्टेक्स्ट भी बन रहा है, यानी बी और ई, बी और ई का एक कॉम्बिनेशन इसमें बन रहा है। एक तो ये हो, हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, the burden of gene editing pass down the family tree.
इसमें देखिए बर्डन ऑफ जीन एडिटिंग अपने आप में एक सब्जेक्ट है। बर्डन ऑफ जीन एडिटिंग जो कि पास डाउन होता है फैमिली ट्री में, जो कि ऊपर से नीचे तक आता है, ट्रांसफर होता है जीन एडिटिंग, ठीक है। पास डाउन का मतलब यहाँ पर ये, ये पास्ट पार्टिसिपल है, ये बर्डन ऑफ जीन एडिटिंग की, जीन एडिटिंग को मॉडिफाई कर रहा है। Pass down the family tree मतलब जीन एडिटिंग का जो बर्डन होता है जो कि फैमिली ट्री में ट्रांसफर होता है, the burden of gene editing pass down the family tree, ये अपने आप में पूरा एक सब्जेक्ट है। यानी इसके बाद यहाँ पर आपको एक वर्ब चाहिए क्योंकि सब्जेक्ट के बाद वर्ब आती है, ठीक है। ये अपने आप में एक पूरा सब्जेक्ट है क्योंकि बर्डन ऑफ जीन एडिटिंग एक, एक नाउन है और इस नाउन को मॉडिफाई कर रहा है ये एडजेक्टिव, लेकिन ये पूरा अपने आप में एक नाउन ही है और इसका जो मेन सब्जेक्ट है वो है burden of gene editing. The burden of gene editing that is pass down the family tree, इसके बाद आप वर्ब लगा सकते हैं, वर्ब लगी है इसमें, can not be borne by science alone, मतलब जीन एडिटिंग का जो बर्डन है वो उसको, उसको सही करने का या, अ, उसको, उसको, उसको मैनेज करने का जिम्मेदारी केवल साइंस की नहीं है। The burden of gene editing pass down the family tree can not be borne by science alone, उसमें टेक्नोलॉजी और दूसरे एलिमेंट्स भी होने चाहिए। तो ये सी डी भी यहाँ पर सही है, यानी ए, अ, यानी बी ई और सी डी, ठीक है। तो बी ई और सी डी यहाँ पर दो कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, दो कॉम्बिनेशन किसमें दिए हैं, दो कॉम्बिनेशन इसमें दिए हैं। ये आपका आंसर होगा यहाँ पर, सेकंड इसमें आपका आंसर होगा, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस को करने के लिए रीडिंग आपकी काफ़ी अच्छी होनी चाहिए। इसमें वर्ड्स जो आते हैं वो थोड़े से अच्छे लेवल के आते हैं, और हिंदू की यदि आप रीडिंग करते हैं, इकोनॉमिक टाइम की रीडिंग करते हैं और एनालाइज करते हुए आप पढ़ते हैं, तो इस तरह के सेंटेंसेस को आप आई थिंक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, India will be the third largest aviation, third largest aviation क्या? अब एविएशन एक एडजेक्टिव है, इसके आगे नाउन चाहिए आपको। एविएशन इंडस्ट्री हो सकता है, एविएशन मार्केट हो सकता है, एविएशन मार्केट इसमें दिया है। Aviation market globally year sooner, मतलब एक साल के अंदर India third largest aviation market बन सकती है। यहां से इसका कॉम्बिनेशन बिल्कुल सही बन रहा है ये। नेक्स्ट देखते हैं, the big contribution in, big contribution in, in मतलब कहां पर, यहां पर उसका नाम आना चाहिए, द बिग कंट्रीब्यूशन इन, तो यहां पर तो एज है, यहां पर रिस्ट्रिक्टिव प्रोटेक्शनिस्ट मेजर है, इन रिस्ट्रिक्टिव प्रोटेक्शनिस्ट मेजर।
यदि आप यहाँ पर इसको जोड़ते हैं तो ये इनकम्प्लीट सेंटेंस होगा। The biggest contribution in restrictive protectionist measures is, यहाँ से ये सेंटेंस कंप्लीट नहीं हो, हो रहा है। यहाँ से देखते हैं, firstly we are seeing a, we are seeing a, firstly we are seeing a restrictive protectionist measures. यहाँ पर जब ए एन लगा हुआ है तो वह यहाँ पर फिर मेजर्स के साथ ये नहीं जुड़ सकता, और यदि जुड़ता भी है ये सेंटेंस तो ये इनकम्प्लीट है। Firstly we are seeing a restrictive protectionist measures, ये इनकम्प्लीट होगा सेंटेंस यहाँ पर, इसमें केवल एक ही कॉम्बिनेशन बन रहा है सही। India will be the third largest aviation market globally a year sooner, मतलब जल्दी ही India third largest aviation market बन जाएगा, तो इसमें ए डी ही आपका सही आंसर होगा, बाकी कॉम्बिनेशन इसमें सही नहीं बन रहे हैं। तो ये Column Based Questions हैं, इसका एक मैंने आइडिया दिया है। इस तरह के क्वेश्चंस की आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें क्योंकि ये करंट ट्रेंड के क्वेश्चंस हैं, और बैंक Clerk और बैंक PO दोनों ही एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस प्री और मेंस एग्जाम्स में इस समय पूछे जा रहे हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस की आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें, उससे आप इस तरह के क्वेश्चंस को मार्क, अ, मास्टर कर सकते हैं। और इस तरह के क्वेश्चंस को करने के लिए रीडिंग बहुत ज़रूरी है। रेगुलर बेसिस पर रीडिंग यदि आप करते हैं तो इस तरह के क्वेश्चंस को आप लॉजिकली कनेक्ट करके एक्यूरेसी के साथ आप कर सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो क्लास में मैंने पाँच क्वेश्चन एक्सप्लेन किए हैं और आपको एक आइडिया दिया है कि कैसे इन क्वेश्चंस को करना होता है, कैसे ये आते हैं और किस तरीके से आप एक्यूरेसी के साथ इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं। कोई भी फीडबैक आप देना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर आप दे सकते हैं, इस ईमेल आईडी पर आप दे सकते हैं। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.